कहानियों की श्रृंखला में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके समक्ष प्रसिद्ध कथाकार Mahendra Bhishm की कहानी Bade Saab लेकर उपस्थित हुई हूँ। प्रस्तुत कहानी उनके स्वयं के जीवन अनुभव पर आधारित है। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। कथाकार Mahendra Bhishm की कहानी Bade Saab. प्लेटफॉर्म पर चहलकदमी करते एक घंटे से ज़्यादा का समय व्यतीत हो चुका था। साबरमती एक्सप्रेस सही समय से आ रही थी, पर अब लेट हो रही है। ट्रेनों की आवाजाही को देखते हुए वह उकता रहा था। बड़े साहब ने कल रात ही उसे अपने आने की सूचना दी थी। बड़े साहब या बड़े साहब यानी अधिशासी अभियंता, प्रमुख अभियंता के सामने भी अधिशासी अभियंता को ही विभाग के लोग बड़े साहब का संबोधन देते हैं। जैसे अधिशासी अभियंता के लिए बड़े साहब का संबोधन पदनाम के स्थायी रूप से पेटेंट हो चुका हो। लघु सिंचाई विभाग में जूनियर इंजीनियर मुकेश को इस शहर में आए अभी तीन माह भी नहीं बीता था। एक साल की नौकरी में उसकी यहाँ दूसरी पोस्टिंग थी। नई उम्र, नई नौकरी, नया उत्साह। बड़े साहब के रहने, खाने और पीने की व्यवस्था उसने अपने सरकारी आवास में ही बड़े साहब से पूछकर कर ली थी। अविवाहित मुकेश के लिए सरकारी आवास अकेले के लिए पर्याप्त बड़ा था। प्लेटफॉर्म पर एक बार पुनः साबरमती एक्सप्रेस के आगमन का अनाउंसमेंट प्लेटफॉर्म नंबर एक से चार पर आने की संशोधित सूचना के साथ हुआ। मुकेश बड़े बड़े डग भरते मिनटों में रेलवे पुल पार कर प्लेटफॉर्म नंबर एक से चार पर आ गया। जीने से उतरते उसकी निगाह प्लेटफॉर्म की बेंच पर परस्पर चुहल करते नवदंपति पर पड़ी। ईश्वर ने क्या शानदार जोड़ी बनाई है, बरबस मुकेश के मुंह से निकल गया। उसकी भी शादी की बातचीत जोरों पर चल रही थी। काश ऐसी ही जीवन संगिनी उसे भी मिल जाए। मुकेश के कुछ पल ऊहापोह में गुजरे ही थे कि तभी प्लेटफॉर्म पर धड़धड़ाती साबरमती एक्सप्रेस ने अपनी आमद दर्ज कराई।
मुकेश को अपना ध्यान नवदंपति से मन मारकर हटाना पड़ा। वह सेकंड एसी के कोच की ओर बढ़ लिया। बड़े साहब से वह दो तीन बार पहले भी मिल चुका था, अतः उन्हें पहचानने जैसी कोई दिक्कत नहीं थी। हाथ में सूटकेस पकड़े ट्रेन से उतरते बड़े साहब मुकेश को दिख गए। वह लपक कर उनके पास पहुंच गया। गुड मॉर्निंग सर कहते हुए मुकेश ने बड़े अदब से बड़े साहब के हाथ से सूटकेस ले लिया। आउटर में बड़ी देर लगा दी, बोरिंग और सरी ट्रेन है, इसलिए मैं इसमें बड़ी मजबूरी में ही बैठता हूँ। यूपी भर तो पिटती घिसटती चलती है। बताओ, उम्मीद थी दो बजे तक तो पहुंच ही जाएगी, चार बजा दिए। बड़े साहब बड़बड़ाते से घड़ी देखने लगे। अरे भाई श्रीवास्तव, उनको भी तो रिसीव करो, वह भी मेरे साथ हैं। ओ sorry sir, very sorry sir. Mukesh को स्वयं पर खींच और गुस्सा एक साथ आया। क्या ब्लंडर करने जा रहा था। बड़े साहब की मैडम को नज़रअंदाज करना कितनी बड़ी गुस्ताखी थी। आइए मैम, सॉरी मैम कहते मुकेश ने मैम के हाथ से भी सूटकेस दूसरे हाथ में ले लिया और पास खड़े कुली को दोनों सूटकेस पकड़ाकर बड़े साहब व मेम साहब को साथ लिए प्लेटफॉर्म से बाहर अपनी गाड़ी के पास आ गया। सर्वप्रथम उसने गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोल आदर के साथ बड़े साहब व मेम को कार की पिछली सीट पर बिठाया। फिर दोनों सूटकेस पीछे डिग्गी में रखवाए। कुली को पचास का नोट पकड़ाया और जल्दी से ड्राइविंग सीट पर बैठकर कार स्टार्ट की। गाड़ी चलाते मुकेश को विंड स्क्रीन पर मैम का ओज से दमकता सुंदर चेहरा दिख गया। वह सोचने लगा जैसे अभी अभी प्लेटफॉर्म में दिखी नवविवाहिता उसी रूप लावण्य के साथ उम्र के कोई दस एक वर्ष बिता उसकी कार में आ बैठी हो। माथे पर लगी लाल बिंदी और मांग में भरा सिंदूर मैम की सुंदरता पर चार चांद लगा रहा था। इस बार वह अपने प्रौढ़ बड़े साहब के भाग्य की सराहना मनी मन कर उठा। कितनी सुंदर और अपने से काफी कम उम्र की धर्मपत्नी उन्होंने पाई है। श्रीवास्तव, तुम्हारी कार में एसी नहीं है क्या? है सर। सॉरी सर। मुकेश ने कार का एसी ऑन कर दिया और अपने साइड के शीशे को चढ़ा लिया। नवंबर माह का दूसरा सप्ताह चल रहा था। मौसम में गर्मी न के बराबर थी। कार का एसी न चलाएं पखवारा बीत रहा था। फलस्वरूप उसने एसी चलाने की आवश्यकता महसूस नहीं की थी।
बड़े लोग, बड़े शौक, बड़े मिजाज, वह मनी मन बुदबुदाया। तुम्हारे आवास में गीजर तो लगाए ना श्रीवास्तव? गीजर? नो सर, अभी मुझे यहाँ आए तीन महीने ही हुए हैं सर। मुकेश एकाएक पूछे प्रश्न से अकबका गया। ओहो, तो क्या ठंडे पानी से नहलाओगे? नो सर, पानी गैस चूल्हे से गर्म करवा दूंगा। Sorry sir. कोई बात नहीं, बड़े साहब बीच में ही बोल पड़े। अरे इनके रहते हम ठंडे पानी से भी नहा लेंगे। कहते कहते बड़े साहब ने बड़ी बेतकल्लुफी के साथ मैम के कंधे के पीछे से अपना दायां हाथ डैने की तरह फैलाया और उन्हें अपने दाएं सीने से भींच लिया। विंड स्क्रीन पर बड़े साहब की यह हरकत मुकेश को दिख गई, जो उसे नागवार लगी। विशेषकर बड़े साहब की हथेली से मैडम की छाती पर अपनी धर्मपत्नी से अन्य की उपस्थिति में देख लिए जाने की आशंका को जानते हुए भी ऐसी छेड़खानी करना बड़े लोगों को भी शोभा नहीं देता है। मुकेश के मुंह का स्वाद कसैला हो उठा। अपने सरकारी आवास पर आते ही मुकेश ने कार का हॉर्न दो तीन बार बजाया और कार का पिछला गेट खोल दिया। फिर कार के दूसरी ओर जाकर मैडम के पास वाला गेट भी खोल दिया। कार के हॉर्न की आवाज़ सुन अंदर से नंदू वहां आ गया। मुकेश ने नंदू को गाड़ी की डिक्की से दोनों सूटकेस लाने को कहा और आदर के साथ बड़े साहब एवं मैम को ड्राइंग रूम में लाकर बिठा दिया और स्वयं किचन में आ गया, जहां नंदू की धर्मपत्नी रेखा चाय का पानी गैस चूल्हे पर रख रही थी। अरे रेखा, दूसरे चूल्हे पर पानी गर्म करने रख देना, जलपान के बाद साहब लोग नहाएंगे, मुकेश ने उतावलेपन से कहा। वह बड़े साहब की अच्छे से आवभगत करना चाहता था। उनको सुविधाओं का पूरा पूरा ख्याल रखना इस समय उसका पुनीत कर्तव्य था। नंदू दोनों सूटकेस बड़े साहब के लिए तैयार किए गए बेडरूम में रख गाड़ी की चाबी मुकेश को पकड़ा किचन में रेखा की मदद के लिए चला गया। नंदू जलपान जल्दी लगाओ, कहता हुआ मुकेश दो पल के लिए बड़े साहब के सामने पड़े सोफे पर बैठा। फिर किचन की ओर देखते बोला, रेखा जल्दी भिजवाओ। रेखा कौन? बड़े साहब सेंटर टेबल पर रखी कादम्बनी के प्रश्न पलटते प्रश्न कर बैठे। रेखा सर नंदू की वाइफ है।
घर का सारा काम वही करती है। मुकेश सकुचाते बोला, सारा काम? अनमैरिड हो और लेडी सर्वेंट? गड़बड़ घोटाला क्यों जनाब? बड़े साहब अपनी आंखें मटकाते शरारती मूड में बोले, नो सर, ऐसा कुछ नहीं, बड़ी भली स्त्री है। मुकेश स्थिति को स्पष्ट करते हुए बोला। नंदू व रेखा जलपान सामग्री सेंटर टेबल पर जमाने लगे। सामान जमाती रेखा पर बड़े साहब की कुदृष्टि देख मुकेश एक पल को विचलित हो उठा। बाथरूम किधर है? मैम बोल पड़े। मुकेश ने नंदू को संकेत दिया। नंदू मैम को बेडरूम की ओर ले गया। रेखा भी जलपान का सामान सेंटर टेबल पर रख किचन की ओर चल दी। तभी बड़े साहब रेखा को पीछे से निहारते मुकेश की जांघ पर हाथ मारते बोल पड़े, क्या पटाखा माल है, कभी इंजॉय किया? नो सर, ऐसा कुछ भी नहीं। मुकेश को बड़े साहब से ऐसे प्रश्न की कतई उम्मीद नहीं थी। वह शर्म के मारे जमीन में गड़ा जा रहा था। उसे भय हुआ कहीं रेखा ने बड़े साहब के शब्द सुन न लिए हों। तभी बड़े साहब उसकी पीठ पर धौल जमाते खड़े हो गए और बोले, हमने तो शादी के पहले की सारी रिहर्सल इन्हीं बाइयों के साथ शुरू की थी। अच्छा बताओ, बाथरूम किधर है? मुकेश की स्थिति काटो तो खून नहीं जैसी हो गई थी। बड़े साहब की आशिक मिजाजी इस कदर बढ़ जाएगी, उसे इसकी उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। उम्र और पद दोनों का कोई लिहाज नहीं। वह बाईस वर्ष का युवा और पिता की उम्र के बड़े साहब कोई पचपन छप्पन वर्ष के। मुकेश खामोश बड़े साहब को बेडरूम में ले आया। अरे वाह, क्या शानदार बेडरूम सजाया है। रेखा ने यही नाम तो बोला था ना? बड़े साहब आंख मारते मुकेश से बोले, जो उसे असहज कर गया, पर वह शांत रहा। मैम बाथरूम से बाहर आ चुकी थी। मुकेश उन्हें अपने साथ लिए ड्राइंग रूम में आ गया और उनके लिए चाय बनाने लगा। उसे मैम की निगाहें अपने शरीर पर घूरती हुई महसूस हुई। साहब को भी आ जाने दो, मैम ने चिप्स मुंह में रखते हुए कहा। जी अच्छा मैम। मुकेश रुक गया पर बैठा नहीं और किचन की और भोजन की व्यवस्था देखने आ गया। किचन में भोजन बनाने की तैयारी शुरू हो चुकी थी। रेखा से आंख मिलते ही मुकेश को पहली बार उससे अपनी नज़रें झुकानी पड़ी। उसे बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, पर रेखा की आंखों में छुपी मुस्कुराहट को वह ताड़ गया था। तो क्या रेखा ने बड़े साहब की फप्ती सुन ली? उसे बहुत ग्लानि हुई। वह पुनः ड्राइंग रूम में आ गया।
कुछ पल बाद बड़े साहब बाथरूम से निकलकर ड्राइंग रूम में आ गए। मुकेश चाय बनाने लगा। मेरे में चीनी नहीं डालना, डायबिटिक हूँ, चीनी कम। देखिए क्या अमिताभ बच्चन के? नो सर, अभी नहीं सर। क्या यार, हर बात पर नो सर, कभी यस सर भी बोलोगे या बस नो सर? बड़े साहब ठट्ठा मारकर हंस दिए। पिक्चर हॉल जाने का मौका ही नहीं निकल पाता सर। अरे अब तो इंटरनेट का ज़माना है, पिक्चर डाउनलोड करो और मस्त देखो। क्यों, टेलीविज़न नहीं दिखा क्या? वह भी नहीं है? है सर, आपके बेडरूम में रखवा दिया है, केबल कलेक्शन भी और सीडी प्लेयर वगैरह। वह अभी नहीं लिया सर, अब उसकी ज़रूरत भी नहीं। अरे ले डालो। अच्छा चलो सीडी प्लेयर क्या, मैं तुम्हें एक अच्छा सा मोबाइल गिफ्ट करूँगा, उसमें खूब पिक्चर देखना और ब्लू फिल्में भी। एक बार पुनः बड़े साहब ठट्ठा मारकर हंस दिए। पहली बार मैं मुस्कुरा दी, जबकि मुकेश मारे शर्म के वहीं गड़सा गया। उसकी हिम्मत आंखें ऊंची करने की नहीं हुई। कुछ देर सन्नाटा पसरा रहा। मेहमान नवाजी करता मुकेश चिप्स की प्लेट बड़े साहब की ओर बढ़ाते बोला, लीजिए सर, पानी गर्म हो रहा है सर। कितनी देर में नहाएंगे सर? अभी नहाएंगे, फिर थोड़ी देर आराम करके यहाँ की मार्केट घूमने चलेंगे। और हाँ, वाइन की शॉप। सर आपने बोला था ना, मैंने रम और विस्की मंगा रखी हैं, फ्रिज में हैं। Very good, very good. Market से वापस आकर साथ साथ यहीं बैठकर पियेंगे, फिर साथ ही खाना खाएंगे। सॉरी सर, मैं नहीं पीता। अरे तो पीनी शुरू कर दो आज से हमारे साथ। बड़े साहब ऐसे बोल रहे थे जैसे कोई सरकारी आदेश दे रहे हैं। बड़े साहब ने पहले स्नान किया, फिर मैम ने। इस बीच मुकेश कई बार अपने आप से दोहरा चुका था, उस बड़े साहब के रुकने की व्यवस्था सर्किट हाउस में करानी चाहिए थी। बड़े साहब ने मार्केट घूमा कम, लफाजी ज़्यादा हाँकी, जिसे मुकेश एक कान से सुनता और दूसरे कान से उड़ाता रहा। हाँ, मैम ने कुछ खरीदारी ज़रूर की। बॉस को खुश रखने के चक्कर में मुकेश ने खरीदारी का सारा भुगतान अपनी जेब से किया। बड़े साहब उसे भुगतान करते ऐसे देख रहे थे जैसे यह दायित्व उसी का हो। इस सब में ज़्यादा तो नहीं, पर करीब पाँच हजार रुपए की चपत उसे पड़ चुकी थी।
इतनी ही धनराशि वह उनके स्वागत सत्कार की तैयारी में पहले ही व्यय कर चुका था। मार्केटिंग कर जल्दी ही वे सब वापस आ गए। फिर चला दारू का दौर। मुकेश ने विनम्रता पूर्वक पीने में साथ न देने के अनुरोध को बड़े साहब ने थोड़ा रोष, गुस्सा, साहबी दिखाने के बाद अंततः मान लिया, पर उनका साथ आशा के विपरीत मैम ने दिया। मुकेश को मैम का शराब पीना अखरा। भारतीय नारी का यह रूप उसके लिए बर्दाश्त से बाहर था। बड़े साहब कभी मैम से, कभी भोजन परोस रही रेखा से हंसी ठिठोली करते रहे। किसी तरह रात्रि भोजन समाप्त करते कराते रात के ग्यारह बज गए। बड़े साहब और मैडम को उनके बेडरूम में पहुंचाकर मुकेश ने नंदू व रेखा से किचन, ड्राइंग रूम साफ कराया और उन्हें सुबह जल्दी आने को कह दिया। रात बारह बजे के बाद मुकेश को बिस्तर नसीब हुआ। दिन भर का हारा थका शरीर ड्राइंग रूम पर रखे दीवान पर लेटते ही निद्रा देवी के आगोश में चला गया। रात्रि का तीसरा प्रहर बीता होगा। मुकेश गहरी नींद में सोया पड़ा था। तभी बड़े साहब ने उसे झकझोर कर जगा दिया। अकबकाया सा सर सर कहता मुकेश उठकर बैठ गया। उसे एकाएक इस तरह से जगाने पर किसी अनहोनी की आशंका हुई। हाथ में विस्की की बोतल थामे बड़े साहब की नशे में चढ़ी आंखें और लड़खड़ाते शरीर को देख मुकेश हक्का बक्का रह गया। क्या हुआ सर, सब ठीक तो है? हुआ कुछ नहीं यार, बैठो। बड़े साहब धम्म से सोफे पर मुकेश को थामे बैठ गए। जी सर, बताएं सर। यार श्रीवास्तव, तुम अंदर जाओ। बड़े साहब बेडरूम की ओर इंगित करके मुकेश से बोले। जी सर, अंदर? मुकेश को अप्रत्याशित लगा। यह आप क्या कह रहे हैं सर? बड़े साहब ने विस्की का घूंट भरा, फिर उसे अपना फरमान सुनाया। तुम अंदर सोने जाओ, मैं यहीं सोऊंगा। सर अंदर मैम हैं, मेरा मतलब भाभी जी। भाभी? <laughs> भाभी काहे को, रंडी है साली रंडी। So called educated call girl, एक रात के लिए आई है, शादीशुदा है, रहन सहन में सलीका है, सो बाजारू नहीं दिखती। दारू के नशे में ऊपर से बढ़ती उम्र, अब पहले जैसा नहीं हो पाता, पर शौक कहाँ कम होते हैं। श्रीवास्तव तुम चले जाओ उसके पास, गबरू जवान हो, उसकी आग को ठंडा कर दो। सुलगा तो मैं आया हूँ, पर कब खुद ठंडा हो गया पता नहीं चला साला। यह सारी डायबिटीज जब से।
नशे की झोंक में बड़े साहब औंधे मुंह बाए वहीं सोफे पर पसर गए। जल्दी ही उनकी मेंढक नुमा नाक खर्राटे बजाने लगी। मुकेश किन कर्तव्य विमोड़ सा कभी बड़े साहब की बजती नाक को तो कभी बेडरूम के दरवाजे के पर्दे को अपने दीदे फाड़े देख रहा था। उसकी नींद कब की कपूर की भांति आंखों से उड़ चुकी थी। अनिर्णय की स्थिति से उबरने के बाद मुकेश ने सेंटर टेबल पर रखी बड़े साहब की आधी पी झूठी विस्की की बोतल उठाकर वॉश बेसिन में उड़ेल दी और ताजी हवा के लिए बाहर निकल गया। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।